हेलो फ्रेंड आज आपके लिए लेकर आए हूँ सूरज मुखी के ओश्यधिय गुर्भ सूरज मुखी जो की बहुत ही सुन्दर फूल होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि सूरज मुखी हमारी दे काफ यूप योगी है इसके फूल, बीज और पत्यों को हम ओश्यधि के रूप में काफी काव मिला सकते हैं तो आएए बिना किसी देर के आजानते हैं सूरज मुखी के कुछ फायदों के बारे में टेप नमबर बन यदि किसी को मलेरिया हो गया है और शरीर बुखार से बहुत ही तप्रा है तो आप सूरज मुखी की पत्यों को पीस कर उसका लेप उसके शरीर पर लगा दीजे ऐसा करने से शरीर का तापमा यंतरित होगा साथ ही साथ बुखार भी धीरे-धीरे ठंडा बढ़ जाएगा टेप नमबर टू जी मिचलाना हो या फिर बार-बार उल्टी होना अगर किसी को ये प्रॉब्लम हो रही है तो वैस सूरज मुखी की पत्यों का तेल निकाल कर दो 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 बुन करके अपनी नाप में डाल सकते हैं ऐसा करने से काफी फाइला मिलेगा नमबर त्री कई बार हमारे कान के अंदर कोई कीरा चला जाता है जिसकी वज़त से कान में बहुत ही ज्यादा दर्द होता है और चाहा कर भी वो बाहर नहीं निकल पाता है ऐसी स्थिती में आपको सूरज मुखी के तेल के अंदर दो से चार लहसुन की कलियों को अच्छी तरीके से पका कर उस तेल को हलका गुनगुना करके अपने कान में डालना चाहिए ऐसा करने से वो कीड़ा भी मर जाएगा साथ ही साथ तेल समीत कीड़ा कान से बाहर आ जाएगा टिप नमबर फोर कई बाल हमारा हाजमा गर बढ़ा जाता है जिसकी वज़से अचानक पेट खराब हो जाता है ऐसी स्थिती के अंदर आप गरम दूद के अंदर दो से चार बून सूरज मुखी के तेल की डाल कर उसका सेवन कीजे ऐसा करने से आप ओ आराम हैसूस होगा टिप नमबर फाइब यदि आप प्रेगनेट है तो आपको सूरज मुखी के बीजो का इस्निमाल करना चाहिए सूरज मुखी के बीजो के अंदर विटेमिन B और E पाया जाता है जो शेरीर की रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाता है इसलिए प्रेगनेंसी में अगर महिला को आप सूरज मुखी के बीजो का सेवन कराते हैं तो ये उसके शेरीर के लिए और शिशो के लिए दोनों के लिए ही अच्छा रहेगा ये थे सूरज मुखी के कुछ और शिदेगुन इन्हें अपनाई और अपने व्यूज को हमारे साथ शेर करिए मेरी ब्यूटी और हैसे रिलेटिट वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजे